नमस्कार, आप सभी देख रहे हैं द भारत खबर। इन दिनों हमारी चुनावी यात्रा चल रही है, हम पंजाब में हैं। पंजाब के अलग अलग हलकों में हम जा रहे हैं, लोगों की राय जान रहे हैं कि 2022 के विधानसभा चुनाव के लिए लोगों के मन की क्या बात है। इसी बीच यदि कोई खबर आती है तो उससे भी हम अपडेट आपको कर रहे हैं। इसी बीच चुनाव से जुड़ी हुई एक खबर आई है, आम आदमी पार्टी ने अपने 30 उम्मीदवारों की List जारी की है। ये दूसरी List है क्योंकि इससे पहले जो सिटिंग विधायक थे उनकी एक List जारी की गई थी और अब ये दूसरी List जारी की गई है, तीस उम्मीदवारों की List जारी की गई है। आपको बताते हैं कि आखिर कहां से किसे उम्मीदवार बनाया गया है। पठानकोट से यदि बात करें तो विभूति शर्मा को यहां से टिकट दी गई है। गुरदासपुर से रमन बहल को उम्मीदवार बनाया गया है। दीनानगर जो कि रिजर्व सीट है वहां से शमशेर सिंह को उम्मीदवार बनाया गया है। कादियां से जगरूप सिंह को उम्मीदवार बनाया गया है। बटाला से शहरी कलसी को टिकट दी गई है। फतेहगढ़ चूरियां से बलबीर सिंह पन्नू को उम्मीदवार बनाया गया है। अमृतसर नॉर्थ जो सीट है वहां से कुंवर विजय प्रताप को टिकट दी गई है। अमृतसर साउथ से डॉक्टर इंद्रजीत सिंह नाजिर को उम्मीदवार बनाया गया है। पट्टी से ललजीत सिंह भुल्लर को अपना उम्मीदवार बनाया गया है। करतारपुर से डीसीपी बलकार सिंह को उम्मीदवार बनाया गया है। शाम चौरासी से डॉक्टर रवजोत सिंह को उम्मीदवार बनाया गया है। नवाज शहर से ललित मोहन बल्लू पाठक को उम्मीदवार बनाया गया है। इसके अलावा बात करें यदि खरड़ की तो खरड़ से अनमोल सिंह मान को उम्मीदवार बनाया गया है। लुधियाना ईस्ट सीट से दलजीत सिंह भोला गरेवाल को उम्मीदवार बनाया गया है। आतमनगर सीट से कुलवंत सिंह सिद्धू को उम्मीदवार बनाया गया है। पायल जो कि रिजर्व सीट है यहां से मनविंदर सिंह को उम्मीदवार बनाया गया है। जीरा से नरेश कटारिया को टिकट दी गई है। श्री मुक्तसर साहिब से जगदीप सिंह को काका बराड़ जो जिनको कहते हैं उनको उम्मीदवार बनाया गया है। फरीदकोट से गुरदीप सिंह को उम्मीदवार बनाया गया है। रामपुर फुल जो सीट है वहां से बलकार सिंह सिद्धू को उम्मीदवार बनाया गया है। राजपुरा से नीना मित्तल को उम्मीदवार बनाया गया है। सन्नौर जो सीट है वहां से हरमीत सिंह को उम्मीदवार बनाया गया है, जबकि समाना से चेतन सिंह जोर माजरा को बनाया गया है उम्मीदवार। लुधियाना नॉर्थ जो सीट है वहां से मदन लाल बग्गा को टिकट दी गई है। गिल जो कि रिजर्व सीट है वहां से जीवन सिंह को उम्मीदवार बनाया गया है। लंबी जहां से प्रकाश सिंह बादल चुनाव लड़ते आए हैं वहां से उस सीट से आम आदमी पार्टी ने गुरमीत सिंह को अपना उम्मीदवार बनाया है। गन्नौर जो सीट है वहां से गुरलाल सिंह गन्नौर को टिकट दी गई है। इसके अलावा यदि बात करें तो जो तीन और उम्मीदवार जो हैं तीन और सीटों पर बात करें भदौर की तो यहाँ से लाभ सिंह को उम्मीदवार बनाया गया है। बोहा जो कि रिजर्व सीट है, लालचंद को उम्मीदवार बनाया गया है। इसके अलावा जंडालिया जो सीट है वहां से हरभजन सिंह को उम्मीदवार बनाया गया है। तो ये तमाम सीटें थी जहां से आम आदमी पार्टी ने अपने उम्मीदवार उतारे हैं। इसीलिए चुनाव के बीच में, क्योंकि ये तमाम घटनाक्रम हैं 2022 के चुनाव को लेकर, और जैसे जैसे इस तरह की कोई अनाउंसमेंट होगी हम आपको चुनावी यात्रा के बीच में अपडेट करते रहेंगे। फिलहाल इतना ही, आपको किसी और विधानसभा में लेकर चलेंगे। लगातार हमारी वीडियोस आप देखते रहिए। यदि आपको पसंद आ रही हैं तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।